हेलो, आज हम बात करेंगे PAP स्मीयर की। PAP स्मीयर क्या होता है, यह टेस्ट कैसे किया जाता है, क्यों किया जाता है, इस सब के विषय में थोड़ी जानकारी मैं आपको दूंगी। PAP स्मीयर क्या है? PAP स्मीयर एक खास टेस्ट है जिसमें महिला के सर्विक्स से सेल लिए जाते हैं और उन्हें लेबोरेटरी में टेस्ट के लिए भेजा जाता है। यह टेस्ट कैसे किया जाता है? इस टेस्ट के लिए महिला को एक टेबल पे लटाया जाता है और डॉक्टर उसका पेल्विक एग्जामिनेशन करते हैं। उसके बाद एक स्पेकुलम की सहायता से वेजाइना को ब्रॉड किया जाता है और एक स्पैचुला की सहायता से उसके सर्विक्स से सेल्स लिए जाते हैं। उसके बाद इस स्पैचुला को एक फ्लूइड में डाल दिया जाता है और लेबोरेटरी में टेस्ट के लिए भेज दिया जाता है। क्या इस टेस्ट में दर्द का अनुभव होता है? नॉर्मल महिलाओं को इस टेस्ट के समय दर्द महसूस नहीं होनी चाहिए, लेकिन स्पेकुलम डालने से अनकंफर्टेबल महसूस हो सकता है। इस टेस्ट से हमें क्या मालूम चल सकता है? इस टेस्ट से हम यह जान सकते हैं कि सर्वाइकल कैंसर पेशेंट को है या नहीं। इसके अलावा सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीजेस के बारे में भी जाना जा सकता है, जैसे क्लेमिडिया या ह्यूमन पेपिलोमा वायरस। यदि PAP स्मीयर में कैंसर हो तो क्या इसका मतलब है कि पेशेंट को कैंसर है? नहीं, आमतौर पे बायोप्सी के बाद ही कंफर्मेशन हो सकती है कि कैंसर है या नहीं। क्या इस टेस्ट से पहले कोई प्रिकॉशन लेने की ज़रूरत है? आमतौर पे यह सलाह दी जाती है कि इस टेस्ट से 24 से 48 आवर्स से पहले इंटरकोर्स नहीं करना चाहिए और किसी किस्म की वेजाइनल क्रीम्स का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए।